नमस्कार, सुलगता सवाल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ anshika. Congress जिन पार्टियों के सहारे 2024 के लिए PM Modi के खिलाफ मोर्चाबंदी की तैयारी कर रही है, वहीं पार्टियां अब Congress के लिए गले की फांस बनती जा रही है। मोदी मैजिक से भुन चुकी Congress किसी भी कीमत पर केंद्र से भाजपा का सफाया चाहती है। इसका खाका तैयार करने के लिए विपक्षी दलों की बैठक की जा रही है, लेकिन जो हालात हैं उससे तो अब लग रहा है कि विपक्षी पार्टियां Congress को लॉलीपॉप दिखाकर उसके साथ ही बड़ा खेल करने वाली हैं। पहले आम आदमी पार्टी ने बगावत की और अब पटना में साथ मिलकर चुनाव लड़ने का संकल्प लेने के बाद TMC, माकपा, के, KCR ये सब Congress के गले की हड्डी बनते जा रहे हैं। बंगाल में Congress TMC भिड़ रही है तो महाराष्ट्र में KCR MVA को तोड़ने की तैयारी कर रहे हैं। ऐसे में विपक्षी एकता को लगे ग्रहण पर तमाम सवाल सुलग रहे हैं। चुनावी संकल्प के बाद क्यों आपस में भिड़े विपक्षी नेता? Congress के लिए ममता के कैसे बदले बोल? महाराष्ट्र में KCR कैसे तोड़ेंगे MVA का गठबंधन? शिमला मीटिंग से पहले क्या खत्म होगा एकता का तमाशा? ये सवाल इसीलिए सुलग रहे हैं क्योंकि तमाम खामियों के बाद भी Congress अपने शहजादे Rahul Gandhi को लोकसभा चुनाव में उतारने के लिए बिसात बिछाने में लगी है। नीतीश के जरिए Congress उस दाव पर अपना समय खराब करने में लगी है जिसका कोई नतीजा निकलने वाला नहीं है। विपक्षियों के अलग-अलग बोल के बावजूद मोदी लहर को खत्म करने के लिए पटना के मंच पर एक साथ आकर विपक्ष ने शक्ति प्रदर्शन किया और एक साथ चुनाव लड़ने का संकल्प लिया। लेकिन मीटिंग को चंद घंटे भी नहीं हुए थे कि कई पार्टियों ने बगावती रुख अपनाना शुरू कर दिया। दिलचस्प बात तो यह है कि शिमला में होने वाली अगली मीटिंग की डेट भी नहीं निकाली गई कि Congress को बड़ा झटका लग गया है। जो Mamata Banerjee विपक्षी एकता की घुट्टी पीकर एक साथ होकर चुनाव लड़ने की बड़ी-बड़ी बातें कर रही थी, उन्हीं Mamata Banerjee ने मीटिंग होते ही पलटी मार ली। एकता का सारा खुमार उतर गया। आम आदमी पार्टी ने पहले ही Congress के खिलाफ अध्यादेश के मुद्दे पर मोर्चा खोला हुआ है और अब Kerala में भी माकपा और Congress के बीच गतिरोध बढ़ता दिखाई दे रहा है। हमारे देश में एक कहावत है कि कोस कोस पर बदले पानी, चार कोस पर वानी। अब लग रहा है कि देश की सियासत भी इसी सिद्धांत पर चल निकली है। Mamata Banerjee ने कुछ दिन पहले पटना में महागठबंधन वाली चाय पी थी, विपक्षी एकता का दम भरा, लेकिन बंगाल में चाय बनाकर वोट मांगते मांगते उनके सुर बदल गए। Mamata Banerjee ने बंगाल में पंचायत चुनाव के प्रचार के दौरान माकपा और Congress पर हमला बोलते हुए उनकी भूमिका की आलोचना की। बनर्जी ने तो Congress को ही BJP की बी टीम करार दिया।
ममता ने तीखा प्रहार करते हुए कहा कि वो तो केंद्र में BJP के खिलाफ एक बड़ा विपक्षी गठबंधन बनाने के लिए प्रयासरत है, लेकिन माकपा और Congress पश्चिम बंगाल में BJP के साथ मिलकर काम करने का प्रयास करके इसमें बाधा उत्पन्न कर रही है। अपने बयान में बनर्जी ने कहा, मैं बंगाल में इस नापाक गठजोड़ को तोड़ दूंगी। माकपा Congress BJP की विदाई कीजिए और TMC के चुनाव चिन्ह का बटन दबाइए। महाजुटान दिल्ली में होगा और यहां बंगाल को हम संभालेंगे, ये याद रखिएगा। पिछले 10 दिनों में ये दूसरी बार है जब Mamata Banerjee ने BJP के साथ मौन समझौता करने के लिए Congress और माकपा की आलोचना की है। Mamata Banerjee Congress के सामने पहले विपक्षी गठबंधन को लेकर ये शर्त रख चुकी हैं कि वो इस एकता का हिस्सा तभी बनेंगी जब Congress बंगाल में TMC के खिलाफ चुनाव नहीं लड़ेगी। हालांकि बंगाल Congress नेता अधीर रंजन चौधरी ने पहले ही इस बात को स्पष्ट कर दिया था कि Congress ऐसा कुछ करने के लिए सहमत नहीं हुई है। इसके अलावा विपक्षी एकता का ढोल पिछले कई महीनों से पीटे जाने के बाद भी TMC और Congress के बीच तनातनी में कोई खास कमी देखने को नहीं मिली है। हमेशा की तरह अब भी Congress TMC पर हमले करती रही है। ममता के भतीजे अभिषेक बनर्जी ने तो ये तक आरोप लगाया है कि माकपा और Congress हमेशा ही Mamata Banerjee की छवि खराब करने में लगे रहते हैं। और अब विपक्षी एकता पर बड़ी-बड़ी हांकने के बाद इन बयानों से साफ है कि बंगाल में Mamata Banerjee किसी तरह का समझौता करने को तैयार नहीं है। TMC चाहती है कि पंचायत से लेकर विधानसभा और लोकसभा चुनाव तक उनके सामने कोई विरोधी दल टिकना नहीं चाहिए, लेकिन Congress लगातार Mamata Banerjee पर अग्रेसिव है। वहीं Congress भी ममता की बकवास पर चुप नहीं रही और उस पर पलटवार करते हुए Congress की बंगाल इकाई के अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी ने कहा, BJP के खिलाफ लड़ाई में TMC की विश्वसनीयता हमेशा सवालों के घेरे में रही है। हम सभी जानते हैं कि BJP के खिलाफ लड़ाई में TMC ने पिछले कुछ वर्षों में क्या भूमिका निभाई है। 12 साल बाद पंचायत चुनाव के लिए Mamata Banerjee का प्रचार करना TMC की कमजोरी को दर्शाता है। उन्हें इस बात का एहसास हो गया है कि अगर वो मैदान में नहीं उतरेंगी तो उनकी पार्टी का क्या होगा। Mamata Banerjee Congress के खिलाफ बयानबाजी कर रही हैं तो Congress ममता के खिलाफ जहर उगलने में कोई कसर नहीं छोड़ रही है। अब इन हालातों को देखने के बाद सवाल यही है कि अगर छोटे-छोटे चुनाव और मुद्दों को लेकर महागठबंधन में इस तरह का रवैया दिखेगा, इस तरह का तीखापन दिखेगा, तो फिर 450 सीटों पर BJP के खिलाफ एक उम्मीदवार वाला फॉर्मूला जमीन पर कैसे लागू होगा? क्योंकि सिर्फ Mamata Banerjee ही नहीं बल्कि Arvind Kejriwal की पार्टी भी अध्यादेश के नाम पर सरेआम Congress को कोस रही है।
हालात तो ये हो गए हैं कि Congress की ओर से अजय माकन ने केजरीवाल को चोर कहते हुए उन पर BJP के साथ मिले होने के आरोप लगाने शुरू कर दिए। तो केजरीवाल ने भी Congress को धमकी दे दी कि अगर वो अध्यादेश पर अपना रुख साफ नहीं करेगी तो आम आदमी पार्टी Congress के नेतृत्व वाले किसी गठबंधन का हिस्सा नहीं बनेगी। यहां तक कि आपकी ओर से तो Rahul Gandhi पर निशाना साधते हुए उन्हें पीएम का चेहरा प्रोजेक्ट करने को लेकर भी बड़ा हमला बोला गया। Rahul Gandhi को देश के लिए खतरा बताया गया। केजरीवाल ने साफ किया कि Congress को राहुल पर दांव नहीं चलना चाहिए, ना ही राहुल को विपक्ष के नेता के तौर पर उतारने को लेकर वो बाकी विपक्षी पार्टियों पर इससे सहमत होने का दबाव बनाएंगे। इसके अलावा पश्चिम बंगाल में तो Congress और लेफ्ट साथ दिखते हैं, साथ चुनाव भी लड़ते हैं, लेकिन Kerala में यही Congress और लेफ्ट आमने सामने हैं। 23 जून को जिस वक्त Rahul Gandhi और माकपा महासचिव सीताराम येचुरी एक मंच शेयर कर रहे थे, उस दौरान Kerala पुलिस ने Kerala Congress के चीफ के सुधाकरण को धोखाधड़ी के मामले में अरेस्ट किया। तो Congress ने वाम मोर्चे पर अवैध गतिविधियों में शामिल लोगों को बचाने का आरोप लगाना शुरू कर दिया। हालांकि सुधाकरण को बाद में बेल मिल गई और फिर सुधाकरण ने Rahul Gandhi से मुलाकात भी की, जिसके बाद राहुल ने एक ट्वीट करके Kerala की CPIM सरकार पर निशाना साधा। Rahul Gandhi ने सुधाकरण के साथ फोटो शेयर की और कहा कि Congress बदले की राजनीति से डरती नहीं है। Congress की मुसीबत यही नहीं रुकी है, बल्कि तेलंगाना सीएम KCR ने भी Congress पार्टी के नाक में दम कर दिया है। KCR की पार्टी टीआरएस से बदलकर BRS यानी Bharat Rashtra Samithi हो गई है। KCR पिछले कई दिनों से विपक्षी एकता के लिए कोशिश कर रहे थे और उसका चेहरा बनने के मकसद से ही शायद उन्होंने अपनी पार्टी का नाम भी बदल दिया, लेकिन अब उनकी भी चाल बदली नजर आने लगी है। एक समय में विपक्षी एकता के लिए बिहार से लेकर महाराष्ट्र तक कोशिश करने वाले KCR ने 23 तारीख की मीटिंग के दिन ही अपने बेटे केटीआर को अमित शाह से मिलने दिल्ली भेज दिया। मीटिंग क्यों हुई, उससे ज्यादा तो मीटिंग किस समय हुई उसने हलचल बढ़ा दी। KCR का ये रवैया तो विपक्षी एकता के लिए एक बड़ा झटका साबित हुआ ही, साथ ही अब KCR ने महाराष्ट्र में विपक्ष को बड़ा झटका दे डाला है। KCR 600 गाड़ियों का काफिला लेकर अपनी पूरी कैबिनेट के साथ महाराष्ट्र पहुंचे, जिसने उद्धव गुट की टेंशन बढ़ा दी। संजय राउत ने बिलबिलाना शुरू कर दिया। महाराष्ट्र में कुछ महीने बाद विधानसभा का चुनाव होना है, इसे लेकर तेलंगाना के सीएम KCR की एंट्री महाराष्ट्र में हो चुकी है। इससे MVA की धड़कनें बढ़ी हुई हैं, क्योंकि महाराष्ट्र पहुंचने से पहले ही खबरें सामने आ गई थी कि KCR एनसीपी के नेता भागीरथ भालके को पार्टी में शामिल कराएंगे खुद मुख्यमंत्री के महाराष्ट्र पहुंचकर एक नेता को एंट्री दिलाने से Maha Vikas Aghadi की पार्टियां भड़क उठी। यहां तक कि संजय राउत ने KCR को BJP की बी टीम बताते हुए उन पर भाजपा के लिए काम करने का आरोप लगाना शुरू कर दिया। संजय राउत ने अपने बयान में कहा कि उनकी इस एंट्री से यहां की राजनीति पर कोई असर नहीं होगा। महाराष्ट्र में Maha Vikas Aghadi मजबूत है। अगर KCR इसी तरह ड्रामा करेंगे तो वो तेलंगाना भी खो देंगे। इससे पहले भी महाराष्ट्र दौरे पर आए KCR ने Congress और एनसीपी के कई नेताओं को लुभाने की कोशिश की थी, क्योंकि KCR की कोशिश है कि चंद्रपुर, औरंगाबाद, नांदेड़ और लातूर जैसे इलाकों में वो ज्यादा से ज्यादा नेताओं को अपने साथ जोड़ सके। इस पर एनसीपी भी भड़की है। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जयंत पाटिल का कहना रहा कि KCR महाराष्ट्र में आकर भाजपा के खिलाफ पड़ने वाले वोट को बांटना चाहते हैं। यही नहीं, तेलंगाना के किसानों की स्थिति महाराष्ट्र से बेहतर बताते हुए KCR अक्सर राज्य में एंट्री की कोशिश करते दिखते हैं। अब की बार किसान सरकार का नारा देते हुए वो कहते आए हैं कि फसलों का तेलंगाना में महाराष्ट्र के मुकाबले ज्यादा दाम मिलता है। अब आप सोचिए कि जो पार्टियां एक राज्य में एक दूसरे का मुकाबला करती हैं, उन्हीं पार्टियों के साथ मिलकर Congress BJP को लोकसभा चुनाव में हराने की बिसात बिछाने में लगी है। लेकिन क्या यह संभव है? क्योंकि पहले से ही एक दूसरे के खिलाफ मोर्चा खोले बैठी पार्टियां अब विपक्षी एकता के बाद तो और भी ज्यादा मुखर हो गई हैं। इस पार्टियों के बीच आए दिन कोई ना कोई नया तमाशा चलता ही रहता है। Mamata Banerjee संकल्प लेने के बाद पलटी मार गई। केजरीवाल Congress को दिन रात कोसते दिखाई पड़ते हैं। माकपा Congress के लिए मुश्किलें खड़ी करती जा रही है और KCR ने तो ऐसा झटका दिया है जिसके बाद Rahul Gandhi और खड़गे की हवाइयां उड़ गई हैं। एक एक कर एकता के नाम पर सभी नेता उन्हें ठेंगा दिखाते जा रहे हैं। ये सब इसीलिए क्योंकि ये जितने भी नेता हैं वो सब प्रधानमंत्री बनने का सपना सजाए बैठे हैं और Congress Rahul Gandhi के जरिए अब इन सब की ख्वाहिशों को कुचलने का काम कर रही है, जिससे एक के एक के बाद एक बगावती पार्टियों की फहरिस्त लंबी होती जा रही है। ऐसे में सोचने वाली बात तो ये है कि BJP के खिलाफ मोर्चा खोलने की सोचने से पहले Congress को विपक्षी एकता में पड़ी फूट को भरने पर ध्यान देना चाहिए। लेकिन इन सब बातों के सामने आने के बाद एक बात साफ है कि एक मंच पर Congress ने विपक्ष को इकट्ठा करने का जो तमाशा किया उसकी अब पोल खुल गई है और जल्द ही इसका खामियाजा भी Congress को आने वाले लोकसभा चुनाव में भुगतना होगा। सुलगता सवाल में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। नए मुद्दे के साथ फिर पेश होंगे, तब तक के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।